हाई एवरिवन कैसे आप सभी आप सब्सक्राफे से स्वागत है उशा क्लासिस पर तो स्टुडेंट्स आपके लेकर आई हूँ प्रीविएस येर्स के इस क्वेश्चन्स जो अभी तक मैंने पढ़ाया है उसके बेस पे प्रीविएस येर्स में क्या क्या क्वेश्चन्स आय सब्सक्राइब करने के लिए आपको सबसे पहले आपको पार्ट वन पार्ट टू पार्ट इस तरह से देखना पड़ेगा क्योंकि मैंने आपको ओल का वीडियो दिखाया है ओल और सम का वीडियो एक मैंने बनाया है एक मैंने वीडियो बनाया है एक मैंने बेसिक वीडियो बनाया है तो आप जब यह तीनों देख लेंगे तो आप इन questions को easily लगा पाएंगे और आपको असान भी लगेंगे तो जिसने नहीं देखे हैं वह पहले concept को clear करें उसके बाद इन questions को attempt करें तो statement हमारे पास दिया है all suns are moon तो सबसे पहले step ना क्या होगा कि we will make the wind diagram तो all sun, सारे sun किस में है? all suns are moon, सारे sun किस में बैठे है? moon में, सारे sun किस में है? moon में, किस में है? moon में, ये मेरा moon है bigger part ठीक है? some suns are planet और बोले कुछ sun है वो क्या है planet तो sun का हिससा में यहाँ पर ऐसे भी तो बना सकते हैं इसको some suns are planets तो इस तरह से ये मेरा diagram बन गया क्या? when diagram बन गया है अब हमारे पास conclusions पूछे जा रहे है all moons are suns कह रहे हैं कि जो सारे moon है, वो किस में है? sun में है अब आपको देखते हैं पता चलगे है, यह तो wrong है क्यों wrong है? क्यों wrong है? क्यों पूरा moon का जो हिससा है, इसका जो part है, वो पूरा kा पूरा moon किस में नहीं आ सकता? sun में क्योंकि sun है छोटा और moon है बड़ा तो इसलिए मेरे पास ही क्या हो जाएगा? wrong हो जाएगाAt least some Moons are Planets तो यहां पर हमारे पास Atleast some का मेनिंग क्या होता है सम होता है at least लग जाए यह भी क्या कहलाता है घुक्त है किसका केस आता ही सम कहीं केस आता है तो some moons are planets of course जो Sun का जो यह वाला हिस्सा है जिसका संका यह वाला हिस्सा किस के साथ शेयर हो रहा है प्लाइनेट के साथ यह वाला हिससा है मून का भी तो है मून का है कि नहीं क्योंकि मून के अंदर और बैठा हुआ सब्सक्राइब है तो समझ क्या होगे हमारे पास प्लाइनेटों जो यहां से राइट आनसर क्या जाएगा महारे पस only तो हमारे पास next question है statements दी विए all dancers are artists सारे dancers क्या है आर्टेस्ट है तो हम वेंड डाइगरम बना लेते हैं इसका कि सारे डांसर किसमें हैं आर्टेस्ट में dancers यह किया है मेरे डांसर की कि कि बीच में हैं यह क्या है canoe artist एलेशंशिप इनके बीच में किसका रेलेशन्शिप है इनके बीच में नो का किसके बीच में आर्टेस्ट और पर से सरा के बीच लएप चीक है यह मेरे पास बेंड डाइगरम बन गया जो स्टेट्मेंट्स हमें गीवन है कि सारे डांसर्स किसमें आर्टिस्ट है आर्टिस्ट और कोई भी आर्टिस्ट क्या नहीं है रेसर नहीं है अब आते कंक्लूशन पर no dancer is a racer क्या यह सही है yes वही कोई भी आर्टिस्ट का जो बड़ा वाला हिस्सा है इसका कोई relationship racer के साथ नहीं है तो जो इसके अंदर बैठा हुआ है क्या इसका होगा नहीं इसका भी नहीं होगा जो कोई भी आर्टिस्ट रेसर नहीं है तो कोई भी डांसर क्या नहीं होगा र सक्क्राइब कोई बीकिस्टेटमेंट हमारे पास क्या है और कि सारे रेशन में है और आर्टिस का किसके साथ गलिशन्षिप नहीं स्क्राइब तो जब इसका नहीं है तो इस सम कैसे हो सकता है क्योंकि कोई भी डांसर रेसर नहीं है यहां से क्या समझ में आता है कोई भी डांसर रेसर नहीं कोई भी आर्टिस्ट रेसर नहीं है यह हमारे पास थोट आते हैं हमारे माइन में तो सम कैसे हो सकता है इसलिए क्या हो गया यह only conclusion one follows इसका right answer क्या आएगा only one follow is the right answer next question है हमारे पास some trees are boxes कुछ tree क्या है boxes है तो बनाते हैं इसका वेंड़ा का some trees are boxes कुछ trees क्या है boxes all boxes सारे boxes क्या है bricks है क्या है bricks and all bricks are dogs सारी bricks किसके इंदर बैठी हुई है dogs में तो सबसे बड़ा पार्ट यहां से क्या है सबसे बड़ा dog है जो box है वो bricks के इंदर है और सारी bricks किसके इंदर dogs के तो इंडरेक्टली क्या हो गया कि सारे boxes डोग है सारे bricks क्या है डोग है अब देखते हैं अपने कंफियों some dogs are trees of course यह dog की boundary है यह tree के साथ share हो रही है तो सम का relationship है यहां पर यह dogs है जब कुछ boxes trees है तो इसके इंदर है किसके इंदर and ox is kis के अंदर है bricks के अंदर है तो की हę तो बोड़ी के साथ भी हो वरिया डोग की कि साथ धरी की कुछ साथ हूं kind यहां से मारे पास answer क्या रहाता बोथ conclusion number one and two four उन्सा की is the right answer next move next question है हमारे पास some TVs are plastics कुछ TV क्या है plastics है तो TV यह है हमारे पास यह TV है some TV are plastics and some plastics are VCDs some plastics are VCDs तो यह हमारे पास दिया हुआ statements ठीक है अब आते conclusion part पर हमारे पास conclusion बन दिया some TV are VCDs यह TV का पार्ट है यह VCD का दोनों अलग था लग हमें इनके बारे में पता ही नहीं तो हम क्या बोल देंगे इसको फिला रोग क्योंकि सम क्या है कि definite चेट में यह बोल रहा है कुछ TV क्या है VCD है लेकिन हमें यहां से नहीं दिखाए दे रहा और VCDs are plastic सारे VCD किसमें बैड़ जाए प्लास्टिक में यह भी नहीं दिखाए दे रहा तो सम कर लिश अंसर पे ओल कर नहीं है तो यहां से अंसर क्या चाहेगा नीदर नौर नीदर कन्कुशन नौर क्नुशन तो फोल्स लिट्स मोट नेग्स पॉस्टिन नेक्स स्वेष्ट हमारे पर सम्दो हूं देख मैन ये बनाने देख ना संश्छ वह कुछ बाँलस हैं वह क्या है आ थि हंद्बार क्या है पेड़िश अन और भरी प्लीट साथ हैसे लेट सब्रेपर अब लस Dia इत्νεद टाइं में इस वेन डाउने में लगा फॉर्च इनके बहुम नहीं नहीं होंяг सबंसर पॉंड़ कुछ पयों सब्सक्राइब है इनके बीछ में पेसका सम्गाती जाएगा सही तो यहां से आंसर के आया conclusion number to follow B is the right answer आपने देखा कितना टाइम लगा यह टाइम जब लगा जो मैंने आपको बोलते बोलते आपको लिख भी रही हूं समझा भी रही हूं तो इतना टाइम तब लग रहा है आपको किसी को समझाना थोड़ी ना आपको तो जिस्ट डरेक् से साथ सेकिंड लगेंगे तो स्टुडेंट्स मैंने प्रीवेस एर के questions करवाए हैं आपको तो थोड़ा सा आइडिया तो मिल गया होगा कि किस टाइब के आते हैं तो चलो नेक्स्ट वीडियो में आपके लेकर आओंगी नेक्स्ट कॉंसेप्ट के साथ तब तक आपना ध्